सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
अब मैंने इंस्टाग्राम पर भी अपना अकाउंट बना लिया है, loveneeshsirkiclass underscore double two. यहाँ पर भी आप इसको फॉलो करके हमारी लेटेस्ट और अपडेटेड वीडियोस को देख सकते हैं।
Hello and welcome to loveneesh sir ki class. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर पैंसठ, जो कि क्लास सिक्स टू एट के स्टूडेंट्स के लिए है, ये आधारित है दूरी नापने पर। दूरी, चलो दूरी नापेंगे, इस बहाने कुछ काम तो करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। दूरी मापने के कई तरीके या पैमाने हैं। कभी किलोमीटर से तो कभी इंच से। आपने भी नापी है ना, हम अपने घर में लंबाई नापते हैं ना, तो मम्मी से पूछते हैं कैसे नापें कैसे नापें करके, तो मम्मी बोलती है कि हाँ इंच में नाप ले और इतने इंच होंगे तो इतना फुट बन जाएगा। इस तरीके से हम ये काम करते ही रहते हैं। इसके लिए आप कौन-कौन सा तरीका जानते हैं? देखिए किलोमीटर और इंच वाला तो है ही है, इसके अलावा भी बहुत सारे और पैमाने होते हैं। कुछ पैमाने तो ऐसे हैं कि जो अ, केवल अंदाजे पर निर्भर करते हैं। जैसे मीटर सेंटीमीटर तो हम आ, किसी इंची टेप से फुट्टे से नाप सकते हैं, लेकिन जैसे और भी कई तरीके होते हैं, जैसे गज में नापना, हाथ हाथ के पंजे से। आपने देखा होगा ना कि हम बोलते हैं ए, भाई तेरी ऊंचाई कितनी है, एक गिट, दो गिट, तीन गिट, इस तरीके से हाथ के पंजे से नापते हैं। या फिर कई कोहनी से भी बच्चे नापने लग जाते हैं। तो ये भी बहुत सारे तरीके हैं जो कि हम जिससे दूरी नापने लग जाते हैं। कुछ लोग तो कदम और हाथ से दूरी मापते हैं। देखिए मैंने अभी यही बताया था आपको। क्या आपने कभी ऐसा किया है? आज फिर अपने आ, अपने घर की कोई एक दीवार हाथ से नापिए, अर्थात उसका मापन कीजिए, उसे नोट कर लीजिए और फिर अगली कक्षा में जाने पर फिर वही दोहराइएगा। फिर दोनों बार की दूरी में अंतर और उसका कारण समझिएगा। नीचे चित्र में इसी तरीके का प्रयोग किया गया है। चित्र में सुलेखा और देवेश अपने घर के पास खड़े हैं और अन्य कई आकृतियां भी हैं। आपस में उनके कदमों की दूरी का हिसाब लगाएं और कही गई दूसरी बातों को भी लिखें। आपने देखा होगा यहाँ पर कुछ चित्र बने हुए हैं, जैसे आ, हम और किस किस तरीके से ये दूरी नापते हैं, डिस्टेंस को हम नापते हैं। ये फुट्टा तो दे ही रखा है, ये कई बार मग में भी निशान लगे होते हैं और उसके हिसाब से भी हम पानी देखते हैं, इंची टेप से नापते हैं, पैरों के निशानों से भी नापते हैं। आपने देखा होगा ना कि भाई तेरी क्लास मेरी क्लास से जो है पाँच कदम दूर है, या मेरे घर से जो विद्यालय है वो लगभग 200 कदम दूर है। इस तरीके से। और यहाँ पर देखिए ये इस तरीके से भी हम जो है नापते हैं। आपने देखा होगा कि कई बार जब हम कोई लास्टिक लेने जाते हैं या कुछ भी कुछ लेस जो उस पे कपड़े पे लगाते हैं, उसको जब हम लेने जाते हैं तो जो दुकानदार होता है वो अपनी एक हाथ से पूरा करके कर देता है और कहता है ये एक मीटर हो गया। तो इस तरी ये भी बहुत सारे तरीके हैं किसी चीज़ को नापने के लिए। तो अब हम बात करेंगे यहाँ पर कुछ प्रश्नों की, जिसमें थोड़ा सा दिमाग तो लगेगा लेकिन मज़ा बहुत आएगा। तो देखिए यहाँ पर दो बच्चे दे रखे हैं, सुलेखा और देवेश, और इनके बारे में कुछ प्रश्न पूछे गए हैं, उनको हम करने की कोशिश करते हैं। और यहाँ पर सारा दे रखा है कि देवेश के घर से सुलेखा का घर कितना दूर है, कितने कदम दूर है, विद्यालय कितना दूर है। तो इसी तरह से हमने अब ये प्रश्न करने हैं। जो पहला प्रश्न है वो है, सुलेखा के घर से देवेश का घर कितनी दूर है। तो अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पर ये देखिए, ये बना हुआ और ये रहा 125 कदम। कितना? 125 कदम यहाँ पर हमने लिख दिया। सुलेखा का घर देवेश के घर से 125 कदमों की दूरी पर है। फिर दूसरा जो प्रश्न लिखा हुआ है वो लिखा है कि देवेश को कितनी दूर जाकर स्कूल बस पकड़ना पड़ेगा। तो अगर आप ध्यान से देखें यहाँ पर देवेश को 178 कदम चल के जो है स्कूल बस को पकड़ना पड़ता है। तो हमने लिख दिया यहाँ पर 178 कदम। फिर उसके बाद ये पूछा गया कि स्कूल जो है वो देवेश के घर से कितनी दूर है। तो यहाँ पर दो चीज़ें आएंगी, पहले देवेश के घर से बस स्टैंड और फिर बस स्टैंड से स्कूल की दूरी। तो यहाँ पर मैंने लिखने की कोशिश की है कि देवेश के घर से बस स्टैंड है 178 कदम और बस स्टैंड से स्कूल कितना दूर है 803 कदम। तो कुल दूरी कितनी हो गई 178 कदम जमा में 803 कदम। कुल जो दूरी हो गई वो देवेश के घर से वो हो गई 981 कदम। इसके बाद फिर यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर तीन बच्चे बना रखे हैं और इनके बारे में प्रश्न पूछा है कि जब ये तीनों बच्चे सुलेखा के घर पहुंचेंगे तो घड़ी में क्या समय दिखाई पड़ेगा। और यहाँ पे जो घड़ी बना रखी है आप ध्यान से देखिए तो ग्यारह बज के चालीस से थोड़ी सी ऊपर है। तो हम इसको ये कह सकते हैं कि यह ग्यारह बज के बयालीस मिनट होंगे या इकतालीस भी बोल सकते हैं, क्योंकि एकदम एग्जैक्ट तो पता चल नहीं रहा क्योंकि डिजिटल वॉच है ही नहीं। इसलिए हम इसको ऐसे लिख सकते हैं कि जब ये तीनों बच्चे सुलेखा के घर पहुंचेंगे तो घड़ी में ग्यारह बज के बयालीस मिनट हो रहे होंगे। अब ध्यान से देखें तो एक और प्रश्न जो आया हुआ है वो ये लिखा हुआ है कि यदि एक ही समय पर और एक ही गति से देवेश और तीनों बच्चे विद्यालय के लिए चलें तो पहले कौन पहुंचेगा? तो अभी अभी हमने पता लगाया है कि देवेश के घर से स्कूल की दूरी है नौ सौ इक्यासी कदम और ये तीनों बच्चे जब स्कूल पहुंचेंगे तो उनके लिए होते हैं नौ सौ निन्यानवे कदम। तो कौन जल्दी पहुंचेगा? देवेश। कौन जल्दी पहुंचेगा? देवेश। इसलिए हमने यहाँ पर लिख भी दिया है। फिर जब हम इस प्रश्न पर आते हैं, देखिए जरा कि सुलेखा और देवेश के घर से विद्यालय की दूरी में कितना अंतर है, यानी सुलेखा के घर से तो पाँच सौ सड़सठ कदम है, 567 कदम दूर है स्कूल, और जो देवेश के घर से है वो है नौ सौ इक्यासी कदम दूर, जो कि हमने पहले पता लगाया था। अब इन दोनों की दूरी का अंतर लगाएं तो अंतर का मतलब होता है माइनस, यानी नौ सौ इक्यासी में से जब हम पाँच सौ सड़सठ कदमों को माइनस कर देंगे तो हमारा उत्तर आ जाएगा 414 कदम। और फिर एक आखिरी प्रश्न है, फिर एक प्रश्न और है, बस स्कूल जाने के लिए सुलेखा से कितनी अधिक दूरी तय करती है? तो सुलेखा के तो घर से विद्यालय की दूरी थी पाँच सौ सड़सठ कदम और बस जो स्कूल की दूरी नापती है वो करती है 803 कदम। तो अगर हम इन दोनों का अंतर निकाल लें तो हमें पता चल जाएगा कि बस जो है वो 236 कदम ज़्यादा चलती है सुलेखा के मुकाबले। तो इसका उत्तर ये होगा कि 803 कदम माइनस पाँच सौ सड़सठ कदम बराबर 236 कदम। अब इसके बाद जो अंतिम प्रश्न है वो है, आप स्कूल किस साधन से जाते हैं और कितना समय लगता है, और अन्य बच्चे स्कूल किस साधन से जाते हैं? तो मैंने तो यही लिखा कि मैं स्कूल साइकिल से जाता हूँ और मुझे स्कूल पहुँचने में पंद्रह मिनट का समय लगता है, क्योंकि ज़्यादातर बच्चे अपने स्कूल के आसपास ही रहते हैं और अन्य बच्चे जो हैं वो रिक्शा, स्कूटी से और पैदल भी जाते हैं। तो ये तो थी हमारी आज की worksheet. लेकिन एक खुशी की बात ये है इसमें कि चलो कम से कम worksheet में ही सही स्कूल जाने की बात तो की, हमारा मन तो खुश हुआ। इस लॉकडाउन में तो हम लगभग छः महीने से बैठे-बैठे घर में बैठे-बैठे बिल्कुल बोर हो चुके हैं, तो worksheet में ही सही हम स्कूल जा रहे हैं, ये हमारे लिए सबसे खुशी की बात है। तो मेरे इस तरह समझाने से अगर आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ही ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे साथ खेल-खेल में इसी तरह worksheet को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर ज़रूर ज़रूर पढ़ते रहिए। धन्यवाद।